हेलो स्टुडेंट सीजी सिच्छा अपमाप का स्वागत है आज हम पढ़ेंगे विशे विज्ञान कक्छा दसवी अध्याय पाच हमारा परियावरण परिस्थितिक तंत्र में उर्जा का प्रवा तो चलिए आगे देखते हैं हमारा परियावरण है ना तो परियावरण किसे कहते हैं जो भी हमारे आजपास है जाहे वो जयविक हो या फिर आजयविक घटक हो उसको हम क्या कहते हैं परियावरण कहते हैं और क्या पढ़ेंगे हम परिस्थितिक तंत्र में उर्जा का प्रवा है न कि हमारा कैसे क्या बोलते हैं जो हमोंका परिष्थितिक मींस होता है इको सिस्टम है न उसमें कैसे जो उर्जा है प्रवाव होती है उसके बारे में हम इस चैप्टर में टिटिल से पढ़ेंगे इन्वार्मिंट में दब तो आपको पता चल गया है ना हमारा परिया वरण हमारा चाहे वो जैविक हो आजविक हो दोनों के बिज्चु संबंद होता है उसको हम क्या कहते हैं परिया वरण कहते हैं ठीक है जैसे जैसे हम चैप्टर क्यों और पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे ecosystem क्या है हमारे क्या बोलते है उर्जा का प्रवाव कैसे होता है वो सारे चीज़े धीरे-धीरे clear होती जाएंगे तो इंट्रो में ये होता है आपका सुरु जैसे कि आपने class 9 में पढ़ा था है ना कुट्वम कानी मच्छी का जो अवास होता है वो क्या होता है कुट्वम सार गुफा होता है ना उसमें क्या रहती है वो पानी क्या बोलते खारा रहता है अंधेरा रहता है जिसके वज़े से वो क्या हो जाती है उनकी आखे छोटी छोटी हो जाती है इसमें हम उसे क्या बोल रहे थे कानी मचली बोल रहे थे तो आपको पता है कि आवास कितना जरूरी ह होता है किसी भी जीव के लिए है ना आवास किसे कहते हैं जिसमें कोई भी जीव क्या रहेगा आपका रहता है खाना खाता है है ना प्रजनन करता है उसे हम क्या कहते है आवास कहते तो किसी भी जीव के लिए आवास बहुत ही जादा अवश्रक होता है तो चलिए आगी देख प्रटते हैं आवास के जयूक है या जयूक घटक हो गया पानी हो गया है वह वो सब क्या आजाएगा आजयविक घटक में आजाएगा जो इन दोनों के पीच क्या रहता है क्या बोलते हैं संबंद रहता है वो जो उनके जीवन को प्रभावित करता है और वही क्या रहेगा उनके जीवन को प्रभावित करता है जैसे कि अभी हमने देखा था कि पानी खा संबंद रहता है, उनके जीवन सेली को क्या करता है, प्रभावित करता है अवास में घटकों से अंतर संबंद के फल स्वरुफ विविद जीवों का अनुकूलन विविद प्रकार से होता है ठीक है, अनुकूलन unuculon means क्या होता है adaptation इसका मतलब ये है कि आप देखेंगे जो आप क्या बूलते हैं polar region में जाएंगे है ना poles में जाएंगे अर्थ की क्या रहेंगे north pole में जाएंगे south pole में जाएंगे वो बहुत ज़ादा ठंडा रहता है तो ठंडा इलाका है तो वहाँ पस के जो भालू रहते हैं उनका जब आप क्या करेंगे स्कीन देखेंगे फर देखेंगे तो वो क्या होता है बहुत मोटा होता है सफेध होता है है ना तो जहाँ पस वो रहते हैं वहीं पस क्या होता है उनके अनुकूल होने के लिए वहाँ पस रहने के लिए अपने आप में चींजिस कर लेते हैं उसी को क्या हम बोलते हैं? अनुकूलन बोलते हैं तो वहीं बस बोला गया है आवास में घटकों से अंतर संबंद के पल्स हो रूप है ना दोनों की बीच क्या रहेगा अंतर संबंद रहेगा और विवित जीवों का अनुकुलन विवित प्रकार से होता है जहां गर्मी वाला जगह रहेगा तो उसका जो फर रहेगा इदम क्या रहेगा कम रहेगा है ना ठंडी इलाके में क्या रहेगा बहुत ज्यादा क्या बोलते चेंजेस लानी पड़ती है, वो सारे चीज़े उसमें चेंजेस लाते हैं, ठीक है? आवास और आजयवी घटकों के बीच के अंतर संबंध का अधियान करनी के लिए एक गति विधी करते हैं, तो दोनों के बीच है न, जो संबंध है, उसको और अच्छे से समझने के लिए हम क्या करेंगे? एक रिया कलापन करेंगे, जिससे आपको क्या समझ में आ जाएगा कि एक दूसरे पर वो कैसे नीरभार रहते हैं, तो चलिए देखते हैं, ठीक है? हम सबसे पहले किसके बारे में पढ़ेंगे? अंतर संबंध का अधियान, study of interrelationship कि कैसे आपके HIV घटक हम आरे बीच कैसे क जमबंद रखते हैं, तो सबसे पहले हमको क्या करना है? आपको कोई सबी इलाका छाट लेना है, चाहे आप गारण ले सकते हो, जंगल ले सकते हो, जहाँ पस भी आप क्या करो? एक से दो बर दिन में जा सको, एक सुबा और एक साम को, ठीक है? वहाँ पस आपको जाना है, और क्या करना है, 1 meter into 1 meter है ना, इस तरीके से क्या करना है, एक जगा को चिन कर लेना है, कहीं पस भी, जिसे आप घर के बाहर भी कर सकते हैं, घर के उपर कर सकते हैं, गारण में कर सकते हैं, जहां पस आप डेली जा सके, आपको इस प्रकार से क्या करना है, चिन लगा देना है, और फिर वहाँ पस देखना है कि कितने पेड़ हैं ठीक है जितने ग्रास हैं अगर यहाँ पस ग्रास क्या है आपका 1000 है या फिर 100 है मैक्सिमम तो आप 100 लिख सकते हैं वहाँ पस जितने चीटियां हैं वहाँ पस आप क्या कर सकते हैं उसका नमबर लिख सकते हैं यह सिर्फ मै assume कर रही हूँ कि इतना हो सकता है ठीक है इतना है मैं नहीं बोल रही हूँ तो यहाँ बस आपको क्या करना है चीज़े देखना है मिटी खोदनी है मिटी खोद क्या आप देख सकते हैं कि कि और जीव है कि नहीं है उसके अंदर ठीक ये सारी चीज़े आपको करनी है फिर क्या करना है सुबह भी जाना है फिर देखना है कि क्या होते हैं कितने चीटियां है फिर क्या साम टक आते आतें क्या चीटिया उतनी थी नहीं थी ये सरी चीजे को आपको डेली जागे नोट करना है ठीक है और इसी को देखके कुछ प्रस नहें जिसको आपको उत्त देना है क्या आपको चिनहां कि जगह पर कोई खादी सिंखला खादी जाल नजर आया ठीक है तो जब हमने यहाँ पस किया था तो यहाँ पस आपको कुछ खादी सिंखला या फिर खादी जाल है न तो दोनों में अंतर क्या है खादिय जाल क्या रहेगा आपको पूरे जाल की तरह रहता है और खादिय आपका क्या बोलते है स्रिंखला ठीक है एक चैन की तरह रहेगा जैसे अगर हम गार्डन का ले रहे है तो garden में क्या रहते है? ग्रास रहते है है ना ग्रास को कौन खाएगा? आपका ग्रास ओपर खाएगा ग्रास ओपर को कौन खा सकते है? फ्रॉक खा सकते है फ्रॉक को कौन खाएगा? स्नेक खाएगा स्नेक को कौन खाएगा? हॉक खाएगा ठीक है, तो इस प्रकार का क्या है, ये simple सा क्या है, आपका chain बना हुआ है, श्रिंखला बना हुआ है, तो इसको हम नों क्या बोलते हैं, खादीश-षिंखला बोलते हैं, खादीश जाल कि इसको बोलेंगे, यहीं पस ग्रास को कौन खा रहा है, ग्रास ओपर खा रहा है, आंट भी खा सकता है, रैबिट भी खा सकता है, फिर रैबिट को कौन खा सकता है, आपका स्नेक खा सकता है, है ना, तो इस प्रकार से क्या होता है, पुरा जाल बन जाता है, मकड़ी का जाल जैसे बनता है, वैसे खाद जाल मिलेंगे, तो खादी जाल तो नहीं, लेकिन खादी सिंखला मिल सकते हैं, वहाँ पस क्या मिलेगा, आपको ग्रास मिलेगा, है ना, ग्रास को कौन खाएगा, एंट खा सकते हैं, है ना, और ग्रास को कौन खा सकता है, स्पाइडर भी खा सकते हैं, तो इस प्रकार से क्या है आप देख सकते हैं कि कुछ न कुछ को स्पाइडर को कौन खा जाएगा लिजार्ट खा जाएंगे है ना इसको भी कौन खा जाएगा लिजार्ट खा जाएंगे इस प्रकार से क्या रहता है आपको खादे जाल और खादे सिंखला दोनों मिल सकते हैं और ग्रास को कौन खा स स्नेक अगर गार्डन में आ गया है न इस प्रकार से क्या हो सकता है आपका खादी सिंखला या फिर खादी जाल बन सकता है सेकेंड क्या पूछ रहा है क्या पूरे बगीचे में कोई खादी सिंखला खादी जाल नजर आया अब हमने क्या क्या है जो आपने चीन किया था उसको ना छोड़के अगर आप गारण में कर रहे हैं तो क्या वहाँ पस भी आपको खादे सिंखला या फिर खादे जाल समझ आएगा तो हम ये एक एकजामपल ले सकते हैं कि हाँ हमको खादे जाल नजर आ सकता है ठीक है आपके इस इलाके में कौन-कौन से जैविक वा आजैविक घटक है तो यहाँ पस आपको देखना है कि कौन सा जैविक है कौन सा आजैविक है तो आपको जो मिट्टी हो जाएगा जो पानी हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका जैविक हो जाएगा आजयविक में क्या आजाएगा आपका जो पौधे हैं जितने भी आपके क्या है जीव है वो किसमें आजाएंगे जैविक में आएंगे और आजयविक में कौन आएगा पानी आजाएगा और मिट्टी आजाएगा ठीक है फिर सुबा और साम के जैविक वा आजविक घटकों में क्या अंतर है ठीक है तो यहाँ पस क्या रहेगा जैविक इधर से उधर जाते रहेंगे जैविक क्या है वहीं पस रहेंगे जितना मिट्टी है उतना मिट्टी वहीं पस रहेगा जितना पानी है उतना पानी वहीं पस रहेगा लेकिन जो जैविक है वो क्या रहेंगे कभी आपने चीन लगाया है उसमें क्या है वो बाहर भी जा सकते हैं अंदर भी रह सकते हैं तो उनका आना जाना लगार हैगा लेकिन जो जाविक रहेंगे वहीं के वहीं रहेंगे तो ये अंतर आपको देखने को मिल जाएगा किसी परिया वरन के छोटे बड़े सभी जीव जन्तु भोजन, प्रजनन और सुरक्षर जासी अधार भूत अवशक्ताओं के लिए एक दूसरे पर और निर्जीव घटकों पर निर्भर रहते हैं तो हमें पता है कि जितने भी छोटे हूँ या बड़े हूँ है ना वो सारे क्या रहते हैं आपने आस पास के चाहे वो जैविक हो या आजैविक खटक हो उन सब में निरभर होते है ताकि वो अपना जीवन चला सके है ना परियवर और जीवों के बीच की इस निरभरता का अधेयन हम नीम लिखे दो अधारों पर कर सकते हैं तो वो क्या है आपके जैविक में भी निरभर करते हैं तो हम उसका अधेयन करते हैं दो बाट में है ना उसको दो उसमें बाट दिया है जिसको हम क्या कर सकते हैं अच्छे जिसकी है विविन प्राणियों में भोजन संबन, जिसका अध्ययान हम खादी सिंखला, खादी जाल, परिस्थितिक पिरामिट द्वारा करेंगे सबसे पहले हम क्या करें खादी सिंखला, जिसको हम क्या बोलते हैं? food chain, ठीक है, खादे जाल, food, wave, परिस्थितिक पिरामिट को क्या बलते हैं हम, ecological पिरामिट, ठीक है, तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, पहले सजीव घटकों के बीच निर्भरतम में, कि उसमें अंदर हम क्या क्या पढ़ेंगे, खादे संखला, खादे जाल, परिस्थिति पिरामिट पढ़ेंगे, फिर दूसरा हम क्या करने वाले हैं, सजीव और निर्जीव घटकों के बीच निर्भरता, ठीक है, सजीव और निर्जीव, दोनों के बीच हम क्या करेंगे, निर्भर जो रहेंगे, उसके बारे में पढ़ेंगे, जैसे पौधों और जंत्वों के जीवन पर मिट्टी, हवा, पानी, जलवाईू, मौस और माधी का प्रभाव जिसका अधेयन हम पदार्थों के चक्र द्वारा करेंगे ठीक है, पदार्थों के चक्र मतलब होता है नूट्रियन सैकल, इंग्लीज में है न, उसके बीच, जैसे की कार्वन सैकल हो गया फॉस्पोरास सैकल हो गया, उसमें हम क्या करेंगे पढ़ेंगे कि सजीव निर्जो एक दूसरे पर कैसे निर्पर होते है ठीक है, प्रारूप हमें अनुमान लगाने वह अलग-अलग छेत्रों का तुलनात्मक अधेयन करने में मदद करते हैं, ठीक है, ये जो आपका है न, जो खादे सिंखला होगा, खादे जाल हो गया, परिस्तितिक पिरामिट हो गया, ये जो आपका निट्रियन सैकल हो गया, वो सारे क्या है एक प्ररूप है, जो हम क्या करते हैं, विविद जीवो और उनके परियावरार के बिज्यो संबंद है, उसको समझने में असानी करते हैं, ठीक है, उसलिए हम उसको क्या करते हैं, उसके प्ररूप को समझ पढ़ते हैं, जैसे खादे सिंखला हो गया, एकोलोजिकल पिरामि की बात कर रहे हैं या फिक खेत की बात कर रहे हैं तो हम अलग-अलग जगा को क्या करें अच्छे से पढ़ें और उसकी तूलना कर सके कि कैसे आपका क्या बूलते हैं सजीव और नीर्जीव या फिर सजीव कैसे क्या बूलते हैं जैविक पे नीरभर है ठीक है आई होप कि आ ecosystem मतलब होता क्या है उसके बारे में हम यहां पस देखेंगे ठीक है तो चले देखते हैं प्राकृतिक के घटकों में अंतर संबंद के कारण अपने अपसंचालित एक विवस्ता बन जाती है जिसे हम परिस्थितिक तंत्र कहते हैं तो यहां पस क्या होता है जीव है है ना वो क संबंद बन जाता है और उसी से क्या हो जाता है एक श्वाव विवस्ता बन जाती है उसी को हम क्या बोटे है एको सिस्थितिक तंत्र सब्द का управ उप्योग सब से पहले 1935 में एजी टैंसले ने किया था तो यह जो इको सिस्थिम जो सब्द है उसका सबसे पहले कब हुआ था इस्तमाल 1935 में एजी टैंसले ने किया था तो अब टैसले के अनुसार क्या है परियावरण का अध्ययन उसके सभी जैविक और आजविक घटकों के अंतर संबंधों के अधार पर बनी एक व्यवस्था है ठीक है मतलब क्या है जो संबंध है उसके है ना उसी के बनी व्यवस्था को हम क्या कहते है एको सिस्टम कहते है अर्थात परिस्थितिक तंत्र के रूप में किया जाना चाहिए और बोल रहे हैं कि इसी स्थिति में करना चाहिए किसी छेत्र विशेष के जैविक समुदाय के साथ आजविक घटकों के अंतर संबंद तदा उनमें होने वाले पेर बदल की विस्तरित अधेयन को परिस्तितिक तंत्र का अधेयन कहा जाता है ठीक है तो यहाँ पस किसी भी विसेश के जैविक है ना किसी भी छेत्र विसेश कोई सो भी आप छेत्र ले सकते छेत्र मतलब गार्डन या फिर आपका जंगल हो जा रहा है समुद्र हो जा रहा है यह सारी जो है जैविक समुद्र हो गया साथ एर जैविक है ना मतलब कि क्या है आपका जैविक तो रहेगा लेकिन साथ में कौन सा रहेगा आपका जैविक भी रहेगा उन दोनों के बीच जो अंतर संबंध है उनमें होने वाले फ जो संबंध है उसको हम जो बध्ययन करते हैं उसे को हम क्या बोलते हैं परिस्थितिक तंत्र का अध्ययन कहा जाता है उसे को क्या क्या जाता है परिस्थितिक तंत्र का अध्ययन I hope कि आपको ये word to word अच्छे से समझ में आ गए होंगे ठीक है तो चले आगे देखते हैं क्या आप जानते हैं ठीक है तो यहाँ पस क्या है क्या आप जानते हैं सबसे पहले अभी हम क्या करते हैं कौन सा वर्ड यूज करते हैं एको सिस्टम यूज कर रहे हैं लेकिन इससे पहले क्या यूज होता था ecology ठीक है किसी भी क्या बोलते है जैविका जैविक के बीच जो सम्बंद बताता था परियावरण के बीच जो सम्बंद बता रहे थे उसके लिए ecosystem ना use करके हम क्या करते थे Ecology use करते थे यह वर्ट क्या होता था? use होता था जिसका मतलब होता है देखे, युनानी भासा में है ना युनानी मतलब होता है अगर ऐसे ही हम बात करें तो क्या होता है? Eco Eco मतलब होता है घर और Logus मतलब होता है आपका अध्ययन कि क्या हो रहा juice कि जीव हो जीव घर रहता उसके बारे में जो अधेयन करते थे उसको हम क्या कहते थे वैग्यानिक आनिस्ट हैकल ने 1866 में एकोलोजी सब्थ का प्रयोग प्राकृति को एक घर की वैवस्था के रुप में समजाने के लिए किया तो कब था 1866 में कौन वेग्यानिक आनेस्ट हैकल ने ठीक है एकोलोजी सब्द का इस्तमाल क्यों किया था क्योंकि वो क्या है प्राकृतिक का एक घर है ना प्राकृतिक को एक घर जितने भी आपके क्या है नेचर है उसको एक घर बताया और उसी को समझाने के लिए एकोलाजी वर्ड का यूस किया था लेकिन बाद में 1969 में परिस्थितिक की पौधे और जंत्वों का एक दूसरे से तथा उनके वातावरण से संबंदनों का अध्ययन है ठीक है लेकिन बाद में 1869 में क्या हो गया था परिस्थितिक पौधे हो गया आपकी जंत्वों हो गया उन दोनों के बीच क्या रहेगा, इन दोनों के बीच भी क्या रहेगा, अंतर संबंध रहेगा, और साथ में उसके वाता वरण से संबंध रहेगा, उसके अध्यान को क्या कहना जाना लगा, ecosystem कहने लगा, छिक है, I hope कि आपको समLYमा आ गया, इसको और अच्छे से समझने के ल ताकि ecosystem को और अच्छे से समझा जा सके, ठीक है, तो I hope कि आपको यह topic समझ में आ गया होगा, चले आगे देखते हैं, यहाँ पस क्या है, धान के खेत का परिश्थितिक तंत्र, हम किसके बारे में पढ़ेंगे आप, हम परिश्थितिक तंत्र पढ़ेंगे, किसका एक rice farm है खे खेत में, क्या है धान का खेत है, जैसे आप देख सकते हैं, यहाँ पस धान का खेत है, यह सारी क्या है, धान है, खेत है, ठीक है, तो इससे क्या है, आपको ध्यान से देखना है, और इसके में एक सवाल पूछा गया है, ठीक है, कि आपने धान का खेत देखा होगा, अपने अनुभावा चित्रतीन को देखकर बताए कि धान के खेत में कौन-कौन से आजयविक घटक है ठीक है तो यहाँ पस आपको क्या करना है चित्रतीन देखना है और आपने देखा ही होगा है धान का खेत उसमें बताना है कि आजयविक घटक कौन-कौन से है तो क्या हो जाएगा आपका पानी हो जाएगा आपका जो मिट्टी है ये सारे चीज क्या हो जाएंगे आजयविक हो जाएंगे अगर आपका सूर्य की रन है वो भी आपका क्या हो जाएगा आजयविक में आ जाएगा ठीक है अब क्या बोलाया आपको नेक्स्ट धान की खेत के खाद्य जाल का एक उधारन चित्र चार में दिया गया है अपने साथियों से चर्चा करके लिखे कि आजविक घटकों पर जीवन की क्या कोई निरभरता है कैसे ठीक है तो यहाँ पस आप चित्र चार मिन्स ये वाला ठीक है आपको देखना है और पतर लगाना है कि क्या जो जैविक है उसमें आजविक घटकों की अधार है जरूरी है कि नहीं है ठीक है तो हाँ जरूरी है जैसे कि आप यहाँ पस देख सकते हैं कि यह जो धान है या फिर जो भी आपका धान का पेड़ है किस में लगा हुआ, मिट्टी में लगा हुआ, अगर मिट्टी में नहीं लगेगा तो फिर वो कहां होगेगा ठीक है उसको पानी भी चाहिए पानी भी क्या है आपका आजयविक घटक है तो इहाँ पस ये साभित होता है कि आपको जयविक को जिने के लिए आजयविक घटकों की जरुरत होती है ठीक है फिर नेक्स क्वेशन क्या है इस खाद्य जान में कौन कौन सी खाद्य स्रिंखला हैं कोई पाज छाट कर लिखे तो यहाँ पस आपको दिया हुआ है है न यहाँ पस पूरा आपको खाद्य स्रिंखला दे दिया गया है इसमें आपको क्या करना है खाद्य जाल दे दिया हुआ इसमें आपको क्या करना है कोई पास्ट हो खाद्य स्रिंखला बनाना है तो हम यहाँ से देख सकते हैं देखिए क्या है धान है है न पौधा है तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं पौधा पौधा को कौन खा रहा है देखिए खरगोस तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे खरगोस खरगोस को कौन खा रहा है लोमडी ठीक है तो यह आपका क्या हो जाएगा एक खाद्य सिंखला बन जाएगा ठीक है साकेंड देखते हैं तो ये वाले ले लेते हैं, फिर से start कहां पस हो रहा है आपका पौधा, ठीक है, पौधा को कौन खा रहा है, गिलहारी, गिलहारी को कौन खा रहा है, देखो लोमड़ी भी खा सकता है, ये वाली, है न, या फिर आप क्या लिख सकते हो, इस साप लिख सकते हो, और कौन खा रह थिसरा में हम क्या लेंगे? सुर्वात क्या होगा? आपका पौदे से ही होगा ठीक है पौदा को कौन खा रहा है? देखिए चुहा खा रहा है यहाँ पस तो चुहा आगया चुहा को कौन खा रहा है? मानंके चलिए इल्लू ठीक है? उल्लू आप ले सकते हैं, साप ले सकते हैं या फिर आप क्या लेख सकते हैं, लोमडी भी ले सकते हैं तो हम यहाँ पस क्या लेंगे, साप ले लेते हैं ठीक है, यह हो गया तिसरा, फिर चलिए चौथा फिर क्या ले रहे हैं, पौधा, ठीक है पौधा को कौन खाएगा आपका बीच खाने वाला पक्ची फिर पक्ची को कौन खा रहा है देखिए उल्लू खा सकते है आपका या फिर लोमडी तो हम क्या ले रहे हैं आपस उल्लू फिर पाच्वा ठीक है तो यहाँ पस हम क्या कर रहे है पौधे को कौन खा रहा है आपका ये कीडा है ना तो हम क्या लिख सकते हैं कीडा लिख सकते हैं कीडा को कौन खा रहा है मचली यहाँ पस हम मचली लिख सकते हैं यहाँ पस अब देख सकते हैं कि खादे जाल में हम पास्ठो खादे सिंखला निकाल सकते हैं आपको इस भी ले सकते है कि साका हारी कीट खा रहा है उसको मकडी खा रही है मकडी को पक्छी खा रहा है पक्छी को साफ खा रहा है तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं लंबे लंबे भी खा दे सिंखला यहां से निकाल सकते हैं I hope कि आपको ये clear है, पौधे को हमेशा इसलिए लिया जा रहा है, क्योंकि आप जानते हैं कि पौधा क्या करता है, सूरी संसलेशन करता है, सूरी संसलेशन से क्या होता है, वो अपना खाना खुद बनाता है, और क्या करता है, कर्भोहाइरिट बनाता है, ये अपने छोटे- प्रासों में पढ़ा है ठीक है तो कभी भी आप देखेंगे तो सबसे पहला जो रहेगा वो क्या रहेगा पौदा ही रहेगा आई होब कि आपको यह क्लियर है चले नेक्स देखते हैं ठीक है खादी सिंखला का विश्री तद्धियान करने जब 0.1 हेक्टर 1000 मीटर स्क्वेर छेत्र फल में जीवो की संख्या का पता लगाया गया तो उनके बीच का संबंद कुछ इस प्रकार मिला ठीक है तो यहाँ पस यह बोल रहा है कि खादी सिंखला उनको जानना था तो उन पस क्या कर लिए कि वहाँ पस जीवो की संख्या का पता लगाया तो उनको क्या मिला कि यहाँ पस कितने धान है एक लाग धान ठीक है एक लाग धान को कीदे क्ड़ी खाःयर चुभी घार है एक निकाला है जिसको हमको answer करना है तो पहला question क्या था उपर रोक्त खादी सिंखला में कौन-कौन से जीव उभोगता है ठीक है तो यहाँ पस बोल रहा है कि उपर रोक्त खादी सिंखला में कौन-कौन से जीव उभोगता है तो सबसे पहले हम यहाँ आपस दो पढ़ेंगे पह खुद उत्पन कर सकता है जैसे कि आपका क्या जितने भी पेड़ पौदे हैं वो क्या करते हैं अपना खुद बनाते हैं तो वो क्या कर रहे हैं उत्पन कर रहे हैं खाना को इसलिए उसको क्या कहा जाता है उत्पादक कहा जाता है और इंग्लीज में क्या कहा जाता है उसको प्रोडियूसर कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि वो क्या कर रहे है, प्रोडियूस कर रहे है, उत्पन कर रहे है, सेकेंड होता है आपका उत्भोक्ता, जो क्या करेगा, उत्पादक पे क्या रहेगा, निर्भर रहता है, उसको हम बोलते है उत्भोक्ता, जिसको हम क्या करते हैं इंग्लिस में consumer, क्योंकि वो क्या कर रहे है, जो भी चीज़े क्या कर रहे है, उत्पन कर रहे है, उसको क्या करता है, खाता है, consume कर रहे है, इसलिए उसको क्या बोले जाता है, consumer और हिंदी में क्या बोले जाता है, उप्भोगता, I hope कि आपको दोनों में कोई भी difference नहीं है, ठ आपस कौन-कौन से जिव उभोगता है, ठीक है, तो आप देख सकते हैं, चुहा हो गया, साफ हो गया, बाज हो गया, यह क्या है आपके उभोगता में आएंगे, क्योंकि वो किस पे निरभर है आपके पौधे पे, और पौधा क्या आपका उतपादक है, ठीक है, फिर दूसर रहा है एक बाज कितने सपों पर निरवार है आप देख सकते हैं यहाँ सम क्या लिख सकते हैं 10 ठीक है तो एक बाज कितने सपों पर निरबार है 10 सप पर यदि चूहों को खत्म कर दिया जाए तो इसका प्रभाव धान के पौधों पर साप और बाज पर किस प्रकार पड़ेगा ठीक है तो यहां बस बोल रहा है कि अगर हम चूहे को ही खत्म कर दे रहे हैं तो धान के पौधे साप और बाज पर क्या प्रभाव पड़ेगा ठी लेकिन किया है साफ खान रहाए चुगे तो अगर चूगे ही खतम हो जाएंगे तो साफ क्या खाएगा वो कुछ और छीज़ घोदने को लगेगा। और जितने चुगे खारा बाहर जाके भी उतने मिल जाए तो ये क्या हो जाएगे या तो फिर खत्म हो जाएंगे आधे या तो फिर इधर उधर भागेंगे सेम चीज आपका बाज में होगा ठीक है वो क्या रहेगा या तो क्या बोलते हैं आधे खत्म हो जाएंगे या तो फिर क्या हो जाएंगे उधर उधर भाग जाएंगे अपने खाने के तलास में I hope कि आपको सारे questions और उसके answer अच्छे से समझ में आ गए होंगे ठीक है तो चलिए आगे देखते हैं उपड़क्त सवाल का उत्तर खादे जाल को ध्यान में रख कर देने का प्रयास किया जाएंगे तो चुहे की खत्म होने का प्रभाव गिलहैरी या साकाहारी कीटो पर किस प्रकार पड़ेगा ठीक है तो यहां परकादे जाल को ध्यान में रखना है और इसका उत्तर देने है कि चुहे की खत्म होने से उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है ठीक है इसमें कुद भी प्रभाव उनका नहीं पड़ेगा ठीक है तो चले आगे देखते हैं किसी भी परिस्थितिक तंत्र में जेव विविदता इतनी अधिक होती है कि खाने वाग खाय जाने वाले के संबन खादे सिंखला से नहीं बलकि खादे जाल से पता लगाया जा सक तो आप जान सकते हैं कि किसी भी परिस्थितिक तंत्र एकोसिस्टम में इतने जादे विविदता होती हैं जीव जन्तु की कि है ना हम क्या कर सकते हैं खादे जाल से ही पता लगा सकते हैं खादे सिंखला एवं खादे जाल में हम देखते हैं कि कुछ जीव पूर्ण निर्भर था दान के पौधे पर निर्भर था और चुहा किस पर साब किस पर निर्भर था चुहे पर निर्भर था और बाज किस पर निर्भर था साब पर तो हम देख सकते हैं कि क्या है आपका कोई क्या रहेगा पौधे पर निर्भर है तो कोई क्या रहता पौधे क्या बोल का निर्भर है ठीक है तो उसलिए क्या हम पढ़ेंगे इसमें परिस्थितिक तंत्र और पोशक तंत्र तो इसी के अधार पे हैं अलग-अलग हमको नजर आ रहा है तो हम अलग-अलग स्थर में उनको पढ़ेंगे जिसको हम बोलते हैं इकोसिस्टम और ट्रॉपिक लेवल्स ठीक है तो इस प्रकार के समू में जीवों के अधेयन का समाने प्रस्तूति करन करने के लिए इन्हें किसी न किसी इसतर पर माना गया और उन सबी इसतरों को पोशक इसतर कहा गया है जैसे ठीक है जैसे कि हमने क्या देखा था धान तो सब क्या रहते हैं अलग-अलग क्या इस तर में रहेंगे तो उनको हमको अधेयन करने में क्या रहेगा बहुत इजी जाएगा इसलिए हम उसको अलग-अलग क्या करते हैं प्रस्तूति करन करते हो और अलग-अलग क्या करेंगे पोसक इस तर पर बार देते हैं जैसे कि यह यहां पस देखते हैं ठीक है उसको क्या बोला गया पोसक इस्थर बोला गया तो सबसे पहले आपका उत्पादक ठीक है जिसको हम बोलते हैं प्रथंग पोसक इस्थर बोलते हैं फ्रस्ट टॉपिकल लेवल ठीक है इंग्लिज में क्या बोलेंगे टॉपिकल लेवल और हिंद बश्य को कौन खाएगा? मान के चलिए, ग्रास ओपर हम ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं, ग्रास ओपर, तो वो क्या हो जाएगा आपका? ये क्या हो जाएगा? पहला primary consumer या फिर प्राथमिक उपभोगता हो जाएगा, क्योंकि वो क्या हो जाएगा? प्रथम पहला किसको ग्रास धान को खा रहा है इसलिए वो क्या हो जाएगा ग्रास ओपर हो जाएगा ठीक है और इसको हम क्या बिलेंगे द्यूतिया पोसक इस तर में आएगा यह क्या में आएगा सेकेंड ट्रॉपिक लेवल में आएगा ठीक है ट्रॉपिक लेवल अलग है जिसको हम क्या करेंग के नीचे में सो करते हैं ठीक है ये पहला हो गया ये फर्स ट्रॉपिक लेवल हो गया उसके उपर वाला जो आएगा वो दूसरा ट्रॉपिक लेवल आ फिर उसके बाद थर्ट ट्रॉपिक लेवल फिर उसके बाद फॉर्थ ट्रॉपिक लेवल इस तरह से क्या आएगा आपको बढ़ते जाएगा ठीक है अब यह हो गया आपका प्रात्मिक उप्भोगता सबसे पहले हम क्या करेंगे उत्पादक को रखेंगे उत्पादक को क्यों रखेंगे क्योंकि वो हमारे को क्या दे रहा है खाना दे रहा है ठीक है और इसी को हम क्या बोलेंगे फिर्स ट्रॉपिकल लेवल बोलेंगे ठीक फिर उसके बाद आएगा क्या प्रात्मी को भोकता जो उसको खाएगा, जिसकी आपका grass अपर हो गया, ठीक है? वो किसमें आयगा? आपका duty-a पोसक इस्तर में आएगा, फिर आएगा आपका duty-a उबभोगता अप grass अपर को कौन खाएगा? मानके चलिए frog खाएगा, तो हम क्या लेगे वो क्या लेगा आपका द्यूतिय उभोकता रहेगा जिसको हम किस में सो करेंगे त्रित्य फोसक इस्तर में सो करेंगे फिर आएगा आपका त्रित्य उभोकता फ्रॉक को कौन खाएगा इसनेक खाएगा तो इसनेक क्या होगे आपका तर्सरी त्रित्य उभोकता म मनुसे वो क्या खाते हैं मनुसे स्नेक को भी खा देते हैं तो अब मनुसे को यहाँ पस लिख सकते हैं ठीक है यह हो गया या तो फिर आप क्या लिख सकते हैं हौक लिख सकते हैं या फिर इगर लिख सकते हैं तो यह किसका आएगा आपका पंचम पोचर पोशक इस्तर ठीक है सबसे पहले क्या आएगा उत्पादक फिर उसके बाद कौन आएगा आपका प्राथमिक उब्गोक्ता फिर क्या आएगा द्यूतिया ठीक है फिर क्या आएगा आपका त्रीतिया इस प्रकार से ये क्या रहेगा आपका फर्स ट्रॉपिक लेवल ये आपका सेकंड ट्रॉपिक लेवल ये आपका थर्ट ट्रॉपिक लेवल और ये क्या जाएगा आपका फॉर्थ और ये क्या रहेगा आपका फिप्थ ठीक है कि किसने Prefer Arc कि आपका क्या रहे रहे गा अपकर क्या रहेगा गोगतर हो फर्फ्विकर लैवल में रहेगा ठीकर OUR जो आपकर क्या गते स्क prêt रहेगा जो चत्तूरतू वो क्या रहेगा आपका फिप्त ट्रॉपिकल लेवल में रहेगा ठीक है इस प्रकार से आप क्या करेंगे लिखेंगे तो यहाँ पस क्या जाएगा आपका मान के चले एक्जामपल यहाँ पसा जाएगा ग्रास यहाँ पसा जाएगा आपका ग्रास पर यहां पस क्या जाएगा आपका frog, frog को कौन खायगा snack और snack को कौन खायगा आपका विप्त में hawk ठीक है तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि कौन से प्रॉपिक लेवल है पोसक आपका इस तर है और कौन सा आपका क्या बोलते है उब्भोगता है प्राथमिक उब्भोगता है ठीक है पादक है, प्रात्मिक उबहोगता है, दियोते उबहोगता है, इस प्रकार से, ये वाला क्या है, आपको अच्छे से ध्यान में रखना है, क्योंकि जो भी हम आगे पढ़ेंगे, वो इसी से रिलेटेड आपका रहेगा, फर्स ट्रॉपिक लेवल, सकेंड ट्रॉपिक लेवल है ना, पहला पोसक इस्तर, दुसरा पोसक इस्तर, ये सारे चीज़ें आपको जानी जरूरी है, क्योंकि आगे में ये क्या होगा, कंटीन्यू होगा, ठीक है, तो किसी पोसक इस्तर के जीव समुदाय कि अगले पोसक इस्तर द्वारा संख्या पर नियंत्रर संबंधी निर भरता होती है ठीके तो यहां पर क्या बोला गया है कि एक, दूसरे पर रहेंगे, आगे प्रजन करेगए वह सारे चीजिए किस पर करेंगी पहले आपके इस तर पर करती त Украї है जैसे कि यहां पर यह जाना जाता है जो पहला इस्थर है उसमें क्या रहता है दूसरा इस्थर क्या रहता है निर्भर रहता है ठीक है I hope कि आपको यह clear हो गया होगा परिस्थितिक तंत्र में ऐसे जीव भी होते हैं जो अन्य जीवों के अपसिस्थ पदार्तों और मित जीवों के सरीर से अपना भोजन प्राप्त करते हैं हाँ हमको पता है कि ऐसे आपको बहुत सरे जीव जन्तु मिल जाएंगे कि दूसरों को खाते हैं और उसके जो मृत रहते हैं उसको भी खाते हैं यह क्या कहलाते हैं आपके अब मर्जग जैसे कम्मा तिल चट्टा आ दी ठीक है इसका मतलब होता है इसके वेंजर्ज जिसके अंदर आता है आपका क्या कम्मा तिल चट्टा मतलब होता है कौक रोजेज है ना और अब घटक को हम बोलते हैं डीकम्पोजर जिसकी यहाँ पर लास में क्या था हमारा हॉक था है ना अब यह जो हॉक है उसको कौन खाएगा कोई नहीं खाएगा मानके चलिए यह मर जाता है तो मर जाता है तो वो क्या होता है अपने अप क्या हो जाता है अप घटक हो जाता है किस से अप घटक को से जैसे कि आप पर जिवाडू हो गया, है ना कवक हो गया, ये सारे क्या रहते हैं आपके decomposers रहते हैं, वो क्या करते हैं, आप घटन करने में आपकी मदद करते हैं, इसलों उसको क्या कर लागाता है, अप घटक कहलाते हैं, ठीक है जिवाडू मतलब होता है आपका बैक्टेरिया और कवक मतलब होता है आपका फंगी ठीक है तो ये सारी चीज़ें आपके help करते हैं किसी भी जैसे ये hawk है उसको क्या करेंगे अब घटन करने में वो मदद करते हैं आपके आपके आपको ये इतना clear है ये आपको ध्यान में रखना है कि जो दूसरा इस्तर रहता है वो पहले इस्तर पे क्या रहता है पूरी तरह से निर्भर रहता है कि उसकी संख्या कितनी होगी ठीक छले next देखते हैं अब यहाँ पस है कि जो दूसरों पे depend रहते हैं सड़े गले खाते हैं उसको हम कौन से स्थर पे रखेंगे तो हम कुछ इस स्थर पे रख सकते हैं ठीक है जैसे कि प्रथम पोशक स्थर में क्या रखेंगे पौदे रखेंगे फिर ये क्या हो जाएंगे, जमिन में मिल जाते हैं, जमिन में क्या रहता है, पौदे में वापस चले जाते हैं, तो वो कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा, I hope कि समझ आ गया होगा कि इसको कौन से लेवल पर रखा गया है, ठीक है, तो चले, आगे देखते ह पोशक इस तरों में जीवों के बीच निर्भरता, संसादों का वित्रण, उर्जा का प्रवा, इत्यादी के मात्रात्मक अध्ययन के प्रस्तूति करण के लिए हम एक और प्रारूप परिस्थितिक पिरामिट की मदद लेते हैं, ठीक है, तो पोशक इस तरों और जीवों क के बीच जो निर्भरता है, उसको हम किसे लेंगे, एक और प्रारूप लेंगे, एक और मॉडल लेंगे, जिसको हम क्या बोलते हैं, पिरामिट, ठीक है, इससे अलग-अलग परिस्थितिक तंत्रों का तुलनात्मक अध्ययन करना आसान हो जाता है, क्योंकि अगर हम क्या कर पिरामिट की मदद लेते हैं, तो अलग-अलग हम क्या कर सकते हैं, तूलना करके हम पढ़ सकते हैं, ठीक है?